हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी साबूदाने बड़ा बनाने की एकदम परफेक्ट रेसिपी। आपके साथ कभी-कभी ये दिक्कत होती होगी कि जब भी आप बड़े बनाते हैं या तो वो बहुत ही ऑयली हो जाते हैं या फिर सॉगी हो जाते हैं, एकदम Krispy नहीं बनते। और इसके साथ ही जब आप बड़े बनाते हैं तो या तो वो हाथों पे चिपकते हैं या अच्छे से उसका परफेक्ट शेप नहीं आता। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एकदम परफेक्ट बड़े बनाने की रेसिपी, जैसे कि मैं बनाती हूँ। तो पूरी रेसिपी देखिए, आखिरी तक मेरे साथ बने रहिए। मैं बीच-बीच में आपके साथ शेयर करते जाऊंगी छोटे-छोटे ट्रिक्स, जिससे जब भी आप ये रेसिपी बनाएंगे एकदम परफेक्ट बनेगी। तो चलिए इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी साबूदाने लिए हैं। सबसे पहले हम साबूदानों को फुलाएंगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें पानी डाला है। पानी डालने के बाद हम साबूदानों को साफ़ कर लेंगे और ये जो पानी है उसको निकाल देंगे। इसके बाद हम इसमें दूसरा पानी डालेंगे। एक से दो बार हमें ये प्रोसेस करनी है। तो चलिए इस पानी को निकाल देते हैं और इसमें पानी डालते हैं। हमें यहाँ पर पूरा पानी निकाल देना है, बिल्कुल भी पानी साबूदाने में रहना नहीं चाहिए, क्योंकि मैं पानी की क्वांटिटी आपको बताने वाली हूँ कि जब आप साबूदाने फुलाते हैं तो आपको कितना पानी डालना चाहिए। इसलिए आपने जितना भी पानी डाला है पूरा निकाल दीजिए। अब साबूदाने साफ़ हो चुके हैं। अब इसमें हम दूसरा पानी डालेंगे। तो देखिए मैंने पूरा पानी निकाल दिया है। अब मैं इसमें पानी डालूंगी। तो जैसे हमने एक कटोरी भरकर साबूदाने लिए थे तो आधा कटोरी के लगभग, यहाँ पर मैंने आधा कटोरी से थोड़ा कम पानी लिया है और लेकिन इसमें आधा कटोरी पानी जाएगा। जैसे एक कटोरी भरकर आपने साबूदाने लिए हैं तो इसमें आधा कटोरी पानी जाएगा। पानी आपको इतना डालना है कि जब आप साबूदाने को फ्लैट करें तो हल्का सा पानी ऊपर दिखना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं दिखना चाहिए, हल्का सा पानी ऊपर तक दिखे। अगर पानी इसमें कम रह जाएगा तब भी साबूदाने अंदर से कड़क रह जाएंगे और एकदम सॉफ्ट नहीं होंगे। तो हमें इतना पानी डालना है कि ज़रा सा पानी साबूदाने के ऊपर रहे, बहुत ज़्यादा भी ना रहे, ज़रा सा पानी। देखिए मैं यहाँ पे चम्मच से मदद से आपको बता देती हूँ कि बहुत ज़्यादा पानी इस पर नहीं है और हल्का सा ही पानी इसके साबूदाने के ऊपर है। अब हम इसको दो से तीन घंटे के लिए फुलाने के लिए रख देते हैं ढककर। तो चलिए हम इसको रख रख देते हैं फूलने के लिए। और आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं, लेकिन गर्मियों के दिनों में ओवरनाइट फुलाने से साबूदाने ख़राब भी हो सकते हैं, इसलिए दो तीन घंटे ही फुलाना काफ़ी है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ कि साबूदाने एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। देखिए हमने पा-, इतने पानी, पानी डाला था जिससे कि साबूदाने एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, बिल्कुल भी अंदर से टाइट नहीं है। हमें ऐसे ही साबूदाने चाहिए। तो चलिए अब हम कुछ सामान ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर फली दाने लिए हैं, साथ ही लिया है नमक। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर सेंधा नमक का इस्तेमाल करें। आधा छोटा चम्मच जीरा, हरी मिर्च हरी मिर्च की मात्रा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और यहाँ पर हमने फली दाने लिए हैं। फली दाने की मात्रा भी बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है। अगर आप बहुत ज़्यादा फली दाने का इस्तेमाल करते हैं तब भी बड़े कढ़ाई में फैलने लगते हैं। जब आप कढ़ाई में सेकने के लिए बड़े डालते हैं तो वो कढ़ाई में फैल जाते हैं, शेप में नहीं रहते। और तो चलिए अब हम फली दानों को रोस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर फली दानों को अच्छे से रोस्ट करना है ताकि वो एकदम Krispy हो जाएं। तो मैंने यहाँ पर फली दानों को मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करने के लिए रख दिया है। हम यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर ही फली दानों को रोस्ट करेंगे जिससे कि वो अंदर तक कड़े हो जाएं। तो चलिए इसको दो से तीन मिनट रोस्ट करते हैं और इसको निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इसके साथ ही मैंने आलू को बॉईल किया है। अब यहाँ पर देखिए आलू की जो क्वांटिटी है हमें साबूदानों से कम रखनी है। यहाँ पर जितने हमने साबूदाने लिए थे, मतलब फूलने के बाद जितनी उनकी क्वांटिटी दिखती है उससे थोड़ा कम आलू की क्वांटिटी होनी चाहिए। तो आलू को भी बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, दो सीटी लेने तक आलू को उबालना है और आलू भी सॉफ्ट नहीं होने चाहिए बहुत ज़्यादा। इसके साथ ही हम जो फलीदाने का छिलका है उसको निकाल, उबले हुए आलू का मैंने छिलका उतार लिया है। अब हम इसमें साबूदाने मिक्स कर देंगे। यहाँ पर आप साबूदाने देख सकते हैं कि साबूदाने एकदम खिले खिले हैं और बिल्कुल अंदर तक सॉफ्ट हैं। और तो चलिए यहाँ पर मिला देते हैं इसमें फली दाने और साथ ही में डालेंगे इसमें नमक। व्रत के लिए बना रहे हैं तो हम इसमें सेंधा नमक डालेंगे। यहाँ पर हमारे यहाँ व्रत के टाइम सेंधा नमक का इस्तेमाल करते हैं। और साथ ही जो हमने हरी मिर्च ली थी और जीरा लिया था उसको मैंने पीस लिया है। अब हम इसे भी इसमें मिक्स कर देंगे। इसके साथ ही अगर आप हरा धनिया इसमें डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए डो लगकर तैयार है। अब हम इसके बड़े बनाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डो एकदम टाइट है। अब टाइट डो में जो जब हम बड़े बनाएंगे तो वो भी एकदम प्रॉपर शेप में आएंगे और हाथ में चिपकेंगे भी नहीं। और डो टाइट रहता है तो जब हम कढ़ाई में बड़े तलेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब नहीं होता। तो इस तरह से हमें सारे बड़े तैयार कर लेने हैं। और इसके साथ ही मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है तेल डालकर गैस पर, और कढ़ाई को मैंने हाई फ्लेम पर ही रखा है। मैं छोटी से छोटी बातें आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे कि आप एकदम परफेक्ट बड़े बना सकते हैं। और तो चलिए देखिए हाई फ्लेम पर मैंने कढ़ाई रखी है और जैसे ही तेल गर्म हो जाता है हम इसमें बड़े डाल देंगे और दोनों तरफ से हमको ब्राउन होने तक इनको तल लेना है। और इसके साथ ही अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत आती है बड़े बनाते टाइम तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और देखिए मैंने यहाँ पर इनको पलट दिया है और दोनों तरफ से हमें इसे ब्राउन कलर का होने तक सेक लेना है। अच्छा ब्राउन कलर लेके आना है जिससे एकदम ये Krispy बनेंगे।
देखिए इस तरह से। और यहाँ पर ध्यान रखिए कि मैंने हाई फ्लेम पर ही बड़ों को तला है। मैंने छोटी से छोटी चीज़ आपके साथ शेयर की है जिससे कि बड़े एकदम परफेक्ट बने। हम अपनी गलतियों से ही सीखते हैं, हमने भी गलतियाँ की हैं, तभी हमें पता है कि इसमें क्या-क्या दिक्कत हो सकती है बड़े बनाते टाइम। और देखिए कितने बढ़िया बड़े बनकर तैयार हुए हैं। अब हम इन बड़ों के साथ सर्व करने के लिए बनाएंगे टमाटर की चटनी, जो कि बनाएंगे हम बिना तेल के। इस चटनी का स्वाद बड़ों के साथ बहुत ही बढ़िया लगता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने चार से पाँच टमाटर लिए हैं और इनको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसे बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है, इसमें बहुत ही कम मसाले का इस्तेमाल होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे पीसेस में टमाटर को काट दिया है और इसमें डालेंगे हम कुछ मसाले। तो यहाँ पर मैं डालूँगी जीरा। अब जीरे की मात्रा हमें बहुत ही कम डालनी है, नहीं तो इसमें जीरे का कड़वापन आ जाएगा, इसलिए जीरे की मात्रा बहुत ही कम रखें। और इसके साथ ही इसमें डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च और हरा धनिया भी डाल सकते हैं आप। हरी मिर्च की मात्रा अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। इसके साथ ही जाएगा इसमें स्वाद अनुसार नमक और सबसे मेन चीज़ इसमें डालेंगे हम गुड़। गुड़ का टेस्ट इस चटनी में बहुत ही बढ़िया लगता है। इसमें हमें पानी नहीं डालना है और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे और एकदम प्यूरी बना लेंगे और बहुत ही कम टाइम में टमाटर की चटनी बनकर तैयार है। तो चलिए अब टमाटर की चटनी भी तैयार है और बड़े भी तैयार हैं और बड़ों को हम सर्व करते हैं। मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं छोटी से छोटी बात आपके साथ शेयर कर पाऊँ जिससे बड़े एकदम परफेक्ट बने। देखिए बड़े एकदम Krispy बने हैं, इसमें बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब भी नहीं हुआ है। और इसके साथ ही अगर आपको बड़े बनाने में दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। और ऐसी रेसिपी के लिए मेरे चैनल पर मेरे साथ बने रहें। Thank you for watching me.